Welcome to the video. देखो, आप सभी लोग को पता है कि नीट का जो सिलेबस है वो रिड्यूस हो चुका है, बट इस पर काफ़ी सारे अलग अलग ओपिनियन ओपिनियन आ रहे हैं बच्चों के। काफ़ी सारे लोग जो बोल रहे हैं कि जो इजी चैप्टर्स थे वो हटा दिए गए। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर भी आप देख रहे हैं, जैसे कि ये जो चैप्टर्स थे polymer, chemistry, S block, surface chemistry, और ये जो चैप्टर्स है डिलीट कर दिए गए। काफ़ी ईजी सब्जेक्ट होते, काफ़ी ईजी चैप्टर्स होते थे और काफ़ी स्कोरिंग यहाँ पर आप बोल सकते थे, बट अभी ये वाले चैप्टर्स हटा दिए गए हैं। और मैं आपको बताता हूँ कि लोगों के क्या रिएक्शंस आ रहे हैं, बिकॉज यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो so indeed it is going to be much worse. आपको पता है कि इस साल जो टफ एग्ज़ाम और ज़्यादा टफ एग्ज़ाम हो सकता है, और काफ़ी सारे लोग ये भी बोल रहे हैं कि एन सी ई आर टी के बाहर के क्वेश्चंस ज़्यादा आएंगे इस बार, बिकॉज जो सिलेबस रिड्यूस हुआ तो अब ज़्यादा डेप्थ में भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, बिल्कुल ऐसा एक्सपेक्टेड है। और आपको अब इधर उधर मतलब सिर्फ एन सी ई आर टी से आपका काम नहीं चलेगा, हो सकता है कि आपको बाहर से ज़्यादा पढ़ना पड़ जाए। आपको एक बार मैं सिलेबस भी दिखा देता हूँ कि फाइनली जो सिलेबस है और जो रिड्यूस सिलेबस है वो कितना है। जो रिड्यूस चैप्टर्स है उसमें बायोलॉजी में इतने ये सेवन चैप्टर्स है, और इसी तरीके से केमिस्ट्री में this is the syllabus, total nine chapters. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं इसी तरीके से, पर इस पर जो रिएक्शन आ रहा है बच्चों का वो बहुत ही डिफरेंट है। काफ़ी सारे लोग खुश हो रहे हैं कि उनका जितना सिलेबस उन्होंने पढ़ा है वो पूरी तरीके से कवर हो चुका है। बट काफ़ी सारे लोगों का ये भी है कि जो अब क्वेश्चंस आएंगे काफ़ी टफ आएंगे और इसके कारण कंपटीशन और कट ऑफ दोनों ही दोनों पर काफ़ी ख़तरनाक इफेक्ट पड़ेगा। तो बिल्कुल आपको भी इस बात को ध्यान में लेकर चलना है। और आपको बता दूं कि यहाँ पर जो जैसे कि ये लिखा हुआ है, for example the parallel and perpendicular topic is removed. तो यहाँ पर कुछ डिसएडवांटेज है। Those were the only easiest topic of the rotational motion. आपको पता है रोटेशनल मोशन का सबसे ईजी टॉपिक थे और इसमें जो क्वेश्चंस आते थे वो ईजिली बन जाते थे। बट अब क्या होगा कि अब ये टॉपिक्स रिमूव कर दिए गए, तो हो सकता है कि अब दूसरे पोर्शन से क्वेश्चन पूछे जाए जो कि काफ़ी टफ होगा आपके लिए। When we find angular moment is rolling we have to find M O I. Sometimes using this theorem, so if someone leave this topics they also won't be able to attempt deep questioning. So आपको पता है कि आपको डीप में काफ़ी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों को डीप में कवर करना पड़ेगा, बिकॉज सिलेबस रिड्यूस हुआ इसका मतलब ये नहीं कि ईजी एग्जाम होगा, इसका मतलब ये है कि काफ़ी ज़्यादा टफ एग्जाम इस बार होने वाला है। तो बिल्कुल आपको खुद को प्रिपेयर करके रखना है, बिकॉज आने वाले टाइम में अभी मैंने कुछ कमेंट देखे काफ़ी सारे बच्चों के, वो बोल रहे हैं कि हमारा सिलेबस ऑलरेडी कवर हो चुका है। सो उनका तो अब रिवीजन शुरू होने वाला है, आप लोग को भी अपने आप को प्रिपेयर कर लेना है, बिकॉज हो सकता है कि आने वाले टाइम में इसका बहुत ही बैड इम्पैक्ट पड़े। सो आपको क्या, आपका क्या कहना है इस वीडियो, मतलब बेसिकली इस डिसीजन पर, आप बताइए कमेंट्स में, ठीक है, बाय।